नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम ग्रामीण डाक सेवक की जो Vacancies निकली हैं उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। ग्रामीण डाक सेवक की लगभग 38,926 Vacancies यहाँ पर सरकार के द्वारा रिलीज की गई हैं। इसमें बहुत सारी स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगी। इसमें हम मेनली पंजाब की बात करेंगे और आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि आपको इसको अप्लाई करने के टाइम आपको कौन सी चीज़ों की जरूरत पड़ने वाली है। अगर आपकी ये जॉब लग जाती है तो आपकी इसके बाद कितनी सैलरी होने वाली है, आप इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं, आपकी यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इन सभी बातों की जो चर्चा है इस वीडियो में हम करने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब बटन पर जरूर क्लिक करें और साथ में ही जो बेल आइकन है वो भी प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक करने के बाद आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आज की वीडियो की। तो हमने यहाँ पर कितनी Vacancies आपको बताई थी, लगभग 38,926 जो Vacancies हैं आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं 38,926। अगर हम यहाँ पर मेनली पंजाब की बात करें तो पंजाब में आपको यहाँ पर कितनी Vacancies देखने को मिलती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। पंजाब की यहाँ पर दो बार ऑप्शन यहाँ पर दी हुई है, हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी। यहाँ पर 21 प्लस 948 जो Vacancies है वो आपको देखने को मिलती हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो लैंग्वेज लिखी हुई है ना, जैसे कि हिंदी और इंग्लिश या फिर पंजाबी, तो आपको ये जो भाषाएं यहाँ पर दी हुई हैं आपको ये आनी चाहिए। और आपको जो आपने टेंथ का जो सर्टिफिकेट पास किया है उसमें भी आपको इंग्लिश सब्जेक्ट और मैथ सब्जेक्ट आपने जरूर पास किया हो। अगर हम यहाँ पर क्वालिफिकेशंस की बात करें तो आपकी यहाँ पर टेंथ क्लास है वो पास होनी चाहिए। और सब्जेक्ट के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है कि मैथ्स जो सब्जेक्ट है, गणित जिसको आप कहते हैं, गणित और अंग्रेजी का जो सब्जेक्ट है आपने वो जरूर पास किया हो। मान लीजिए कि आप इस Vacancies के लिए अप्लाई करते हैं पंजाब में, तो आपने पंजाबी जो लैंग्वेज है वो जरूर पढ़ी हो और आपको उसके बारे में नॉलेज भी हो, क्योंकि अगर आप पंजाब के किसी डाकखाने में आपकी जॉब लगती है तो आपको वहां पर पंजाबी तो आनी ही चाहिए ना। इसलिए यहाँ पर कंपलसरी है कि आप जिस भी स्टेट में अप्लाई करने जा रहे हैं उस स्टेट का आपने वो जो लोकल सब्जेक्ट है वो जरूर पढ़ा हो। हम लोकल लैंग्वेज की बात कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पर फीस की बात करें तो फीस की अगर हम बात करते हैं तो कैंडिडेट्स को यहाँ पर हंड्रेड रुपीज पे करने होंगे, किनको, जनरल कैटेगरी वालों को। बाकी एस सी, एस टी या फिर वुमेन्स होगी, इनकी यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगने वाली है। सिलेक्शन का क्या क्राइटेरिया होने वाला है तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, मेनली आपने बस ये ऑनलाइन फॉर्म भरना है और आपकी जो मेरिट लिस्ट होगी आपके टेंथ के नंबर के आधार पर, आपको उस मार्क्स के आधार पर ही आपको क्या कर लिया जाएगा, शॉर्ट लिस्ट कर लिया जाएगा। अगर हम यहाँ पर सैलरी की बात करें तो आपकी जो सैलरी होगी, अगर हम यहाँ पर ब्रांच पोस्ट मास्टर की बात करें तो उसकी सैलरी बारह हजार होने वाली है। बाकी जो और डाक सेवक होंगे उनकी जो सैलरी होगी वो होने वाली है दस हजार। मिनिमम एज आपकी होनी चाहिए अठारह साल, कम से कम आपकी अठारह साल उम्र होगी फिर ही आप इन Vacancies को अप्लाई कर सकते हैं। और मैक्सिमम जो आपकी उम्र होनी चाहिए वो होनी चाहिए चालीस साल। अगर चालीस साल से आप ज्यादा हैं तो आप इन Vacancies को अप्लाई नहीं कर सकते। अगर हम यहाँ पर लास्ट डेट की बात करें तो आप इसको लास्ट डेट पर कब तक अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो Vacancies हैं ये दो मई से शुरू हो चुकी थी और ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पर आपको पांच जून दी गई है। काफी आपके पास समय है, आप इसको ध्यान से ही इस फॉर्म को भर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपने क्या करना है, इंडिया पोस्ट जीडी G D S online dot gov dot in पर आप जाएंगे, यहाँ पर आप Vacancies भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप क्या करेंगे, रजिस्ट्रेशन वाला जो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगी, आप इसको फोन से भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे भी आप रजिस्ट्रेशन वाले कॉलम पर जाते हैं तो यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर नंबर भरना है अपना, उसके बाद आप आपने अपनी ईमेल आईडी भरनी है, उसके बाद आप अपने टेंथ के सर्टिफिकेट के आधार पर आप अपना नाम भरेंगे, अपने पापा का नाम भरेंगे, आपने डेट ऑफ बर्थ भरनी है। फिर उसके बाद आप जेंडर फिल करेंगे। जेंडर फिल करने के बाद आपने यहाँ पर अपनी कम्युनिटी कौन सी है, ठीक है, तो जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी है, आपने ये फिल करने के बाद आपने अपना सर्कल सेलेक्ट करना है। सर्कल जैसे कि पंजाब हो सकता है, तो आपने ये फिल करने के बाद आपने यहाँ पर ये भी बताना है कि आपने जो टेंथ क्लास है आपने ये कौन से साल में पास की थी, ठीक है दोस्तों। जैसे आपने ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर दी, आपने फिर यहाँ पर जो कैप्चा होगा वो फिल करने के बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपके यहाँ पर जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो जनरेट हो जाएगा। अब आपको वो जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, क्योंकि अभी तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन हुई, आपने अप्लाई किया नहीं है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर जाना है ऑनलाइन अप्लाई पर। अप्लाई ऑनलाइन पर जाएंगे, इसके बाद आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जिसमें आपने क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है और यहाँ पर सर्कल आप कौन से अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि आपने वो पहले भी भरा होगा, इस जैसे कि आपने यहाँ पर पंजाब फिल कर दिया। उसके बाद सबमिट करने के बाद जो भी आपसे इन्फॉर्मेशन यहाँ पर पूछी जाती है, आपने वो सारा इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप इसको प्रिंट एप्लीकेशन कर लेंगे, तो आपका ये जो फॉर्म होगा ये अप्लाई हो जाएगा। और दोस्तों कई बार आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद भी रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि कई बार आप ज्यादा समय ले लेते हैं, जैसे कि आपने मोबाइल नंबर भरने में काफी टाइम ले लिया, उसके बाद ईमेल भर रहे हैं, तो आपका क्या होगा कि आप जब सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो आपके सामने जो ऑप्शन आएगी वो उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्रिएट नहीं होगा, क्योंकि आप कई बार ज्यादा समय ले लेते हैं। तो आपने इस बात का भी ध्यान रखना है। बाकी हमने टोटल Vacancies की बात करी ली थी, आपने सिंपली जाना है यहाँ इनकी वेबसाइट पर India post G D S online dot gov dot in पर, आप यहाँ पर सारी डिटेल है वो चेक कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर अभी मैं आपको दोबारा भी दिखा देता हूँ, यहाँ पर टोटल जो Vacancies हैं अठतीस हजार नौ सौ छब्बीस जो टोटल Vacancies हैं, आप इनको चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। सो आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो आप इसको लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आज के लिए इतना ही, आपके सामने फिर से हाजिर होंगे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर। Thank you so much for watching, God bless you all.